क्या दोस्तों आप भी YouTube application को अपने फ़ोन में से हाइड करना चाहते हो? क्या आपको नहीं पता कि YouTube application को अपने फ़ोन में से हाइड कैसे किया जाता है? तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे अपने YouTube application को हाइड कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो शुरू करते हैं।
लेकिन उससे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर आप इस चैनल पर नए आते हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साथ ही में बेल आइकन को प्रेस करके ऑल का ऑप्शन सिलेक्ट कर लेना, ताकि हम जो भी वीडियोस डालें उसका नोटिफिकेशन आप तक तुरंत मिल सके।
दोस्तों ये रहा हमारा YouTube का एप्लीकेशन। अभी हमको इस YouTube के एप्लीकेशन को हाइड करना है। तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ कि इस एप्लीकेशन को हाइड करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा। तो आपको अपने YouTube application को हाइड करने के लिए अपने फ़ोन की सेटिंग ओपन कर लेनी है। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं अभी हमने हमारे फ़ोन की सेटिंग ओपन कर दी है। फ़ोन की सेटिंग ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो आपको इधर नीचे थोड़ा स्क्रॉल डाउन करना है। नीचे स्क्रॉल डाउन करने के बाद दोस्तों आपको इधर एक ऑप्शन मिलेगा एप्लीकेशन एंड परमिशन का, तो आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। एप्लीकेशन एंड परमिशन के ऊपर क्लिक कर देने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा और सबसे पहला ऑप्शन आपको मिलेगा ऐप मैनेजर का। अगर दोस्तों आपको ऐप मैनेजर का ऑप्शन नहीं मिलता तो आप यहाँ से बैक आ जाएंगे। बैक आने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, ऊपर एक सर्च का आइकॉन दिखाई देगा, तो आपको सिंपल से इस सर्च के आइकॉन पे क्लिक कर देना है। सर्च के आइकॉन पे क्लिक कर देने के बाद अभी आपको इधर टाइप कर देना है ऐप मैनेजर। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं अभी हमने ऐप मैनेजर टाइप कर दिया है। ऐप मैनेजर टाइप करने के बाद दोस्तों नीचे आपका ऐप मैनेजर आ जाएगा, तो आपको सिंपल से इस ऐप मैनेजर के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। ऐप मैनेजर के ऑप्शन पर क्लिक कर देने के बाद थोड़ी सी लोडिंग लेगा। लोडिंग लेने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस नजर आएगा। तो दोस्तों अभी आपको क्या करना है, अभी आपको यहाँ पर अपना यूट्यूब खोज लेना है। तो हम सबसे नीचे जाएंगे क्योंकि यूट्यूब वाई से आता है तो सबसे नीचे हमारा यूट्यूब होगा। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं ये रहा यूट्यूब, ठीक है। अभी इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। यूट्यूब के ऊपर क्लिक कर देने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो दोस्तों आपको मैं बता दूं इधर आपको किधर भी हाइड का ऑप्शन नहीं मिलता। तो दोस्तों अभी आपको क्या करना है, आपको इधर एक ऑप्शन दिखेगा डिसेबल का, ठीक है। तो आपको सिंपल से इस डिसेबल के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। डिसेबल के ऑप्शन पर क्लिक कर देने के बाद नीचे आपको डिसेबल ऐप का ऑप्शन दिखाई देगा, तो आपको सिंपल से डिसेबल ऐप्स के ऊपर क्लिक कर देना है। डिसेबल ऐप्स के ऊपर क्लिक कर देने के बाद अभी आपका ये यूट्यूब हाइड हो चुका है अपने फोन से। अभी हम बैक आ जाएंगे पूरी तरह से। जैसे कि दोस्तों आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर प्ले स्टोर के साइड में हमारा यूट्यूब था जो कि अभी यहाँ पर नहीं दिख रहा है। अगर दोस्तों आपको फिर से अपने यूट्यूब को अनहाइड करना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, फिर से आपको अपने मोबाइल की सेटिंग ओपन कर लेनी है। मोबाइल सेटिंग ओपन करने के बाद फिर से ऊपर आपको सर्च में जाना है। सर्च में जाने के बाद आपको इधर टाइप करना है app manager. App manager type करने के बाद नीचे आपको ऐप मैनेजर का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको सिंपल से ऐप मैनेजर के ऊपर क्लिक कर देना है। ऐप मैनेजर के ऊपर क्लिक कर देने के बाद आपको इधर कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखेगा, तो आपको सबसे नीचे जाना है। नीचे जाने के बाद दोस्तों इधर आपको YouTube का ऐप दिखाई देगा और उसके सामने दिखाई देगा डिसेबल्ड, ठीक है। तो आपको सिंपल से इस YouTube के ऐप के ऊपर क्लिक कर देना है। YouTube के ऐप के ऊपर क्लिक कर देने के बाद अभी आपको फिर से इसे अनहाइड करने के लिए क्या करना पड़ेगा, इधर आपको इनेबल का एक ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। इनेबल के ऑप्शन पर क्लिक कर देने के बाद दोस्तों अभी आपका यूट्यूब अनहाइड हो चुका है। तो हम बैक जाएंगे फिर से। बैक जाने के बाद आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं हमारा यूट्यूब आ चुका है। तो दोस्तों इस तरह से आप अपने यूट्यूब को हाइड और अनहाइड कर सकते हो एंड्रॉयड मोबाइल में।